कहानी के इस भाग को देखने से पहले कहानी के पिछले सभी भाग को देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और साथ में comment बॉक्स में पिन भी कर दूंगी, तो आप वहां से भी जाकर देख सकते हैं। शानवी ने अगस्त्य को देखा जो कहीं और ही बिजी लग रहा था, तो उसका हाथ पकड़ते हुए बोली, क्या हुआ? अगस्त्य बोला, कुछ नहीं। श्रेयांश बोला, वैसे अगस्त्य तुम्हें नहीं लग रहा है दुखी सानू को होना चाहिए और दुखी तुम लग रहे हो, क्या बात है? शानवी बोली, भाई मुझे रोने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। श्रेयांश बोला, हम्म वो तो दिख रहा है, पापा माँ दादी सब तेरे लिए परेशान होते हैं और एक तू आराम से मस्ती कर रही है। अगस्त्य बोला, भाई आप क्यों रुलाना चाहते हो? श्रेयांश बोला, और तुम्हें क्या लगता है ये रोने वाली है? शानवी बोली, भाई। लखनऊ में अरुणिमा गुस्से में हाल में बैठी हुई थी। अधिराज उनके सामने सर झुकाकर बैठे थे। अनामिका और बाकी सब लोग भी हाल में ही थे। विक्रम किसी को कॉल करते हुए बोले, मुझे मेरा बेटा अभी के अभी किसी भी हाल में चाहिए, इसके जितने पैसे चाहिए ले सकते हो, और मैं नहीं मानता ऐसी शादी को, और वो लड़की मेरी बहू कभी नहीं बन सकती, इस बात का ध्यान रहे। बोलकर फ़ोन रखते हुए बोले, अरुणिमा आपसे मुझे ऐसी उम्मीद नहीं थी, आपको समर को यहाँ छोड़ने की क्या ज़रूरत थी? आज देख रही हैं ना वो किस हाल में है, और यहाँ किसी को जैसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है। बेटा तो हमारा फंसा है ना वहाँ पर, अधिराज को क्या है? अधिराज बोले, जीजा जी मुझे नहीं पता था कि समर ऐसा कुछ भी करने के बारे में सोच रहा है, मैं तो बस। अरुणिमा बोली, अधिराज मैंने पहले ही बोला था कि समर को इन सब चीज़ों में मत लपेटो, लेकिन तुमने मेरी कोई बात नहीं सुनी और अब फंसा तो मेरा बेटा है ना। अब तुम ही बताओ अब क्या करूं मैं उसके इस शादी का जिसका कोई मतलब ही नहीं है, और उस गंवार लड़की को मैं नहीं एक्सेप्ट कर सकती हूँ। अब इसके लिए क्या करना है मुझे नहीं पता। दो घंटे बाद अगस्त्य शानवी के साथ अंदर आया तो हाल का माहौल एकदम अजीब सा बना हुआ था। जैसे ही सबकी नज़रें दोनों पर गई, अब सब लोग उन्हें ही देखने लगे। अधिराज ने गुस्से से अपना चेहरा घुमा लिया। अरुणिमा अधिराज को देखते हुए बोली, हम्म तो आ गई तुम्हारी बहू, देखो तुम्हें जिसकी शक्ल तक देखना नहीं पसंद था तुम्हारी बहू बन गई, और मेरा बेटा अभी तक उसका कोई अता पता ही नहीं है, कहाँ है, किस हाल में है। अगस्त्य शानवी का हाथ पकड़कर अंदर आते हुए बोला, क्या बात है बुआ, जब आप सबके साथ मिलकर प्लान बना रही थी हमारी लाइफ के साथ खेलने की, तब तो नहीं सोचा कि आपका बेटा कुछ और ही सोच रहा है और कुछ भी बोल रही हैं। तो इस बात का ध्यान रहे कि शानवी के बारे में कुछ भी नहीं सुन सकता, बीबी है मेरी, बस शर्मा की बेटी नहीं जो आप लोग मिलकर अपनी दुश्मनी निकालेंगे, इसलिए प्लीज़ आप सबकी इंसल्ट ना हो, इसलिए हम दोनों से आप सब दूर रहिए। अनामिका बोली, अगस्त्य तुम दोनों जाओ यहाँ से। अगस्त्य सबको देखकर शानवी के साथ आगे बढ़ गया। अधिराज पीछे से बोले, अगस्त्य तुम दी से ऐसे कैसे बात कर सकते हो? क्या यही तमीज़ है तुम्हारी? वो मुझसे बड़ी है, इस घर में सबसे बड़ी है। अगस्त्य रुकते हुए बोला हम्म तो वो आपसे बड़ी हैं, सबसे बड़ी हैं, तो बड़े वाले काम करें। मेरी लाइफ में किसी को घुसने का कोई अधिकार नहीं दे रहा हूँ मैं, चाहे वो आप हो या फिर आपकी दी हो, क्योंकि आपको तो आपके बेटे की चिंता है नहीं। शानवी उसका हाथ पकड़ते हुए बोली, प्लीज़ जाने दो ना। अगस्त्य से बोला, सीखिए कुछ अपने दी से, और शानवी का हाथ पकड़कर ऊपर चला गया। अरुणिमा बोली, यही बाकी था जो तुमने पूरा करवाने के लिए हमें बुलाया है, इससे अच्छा तो हम इंडिया कभी आते ही नहीं। अधिराज बोले, दी वो सॉरी, मैं मैं माफ़ी मांग रहा हूँ उसकी तरफ से, प्लीज़ माफ़ कर दीजिए, आप जानती हैं उसे, वो बस। विक्रम अरुणिमा से बोले, अब हमें चलना चाहिए यहाँ से, अब और बेइज्जती नहीं करवानी है, और समर को हम उस लड़की के चंगुल से छुड़ा लेंगे, अब हमें किसी से कोई हेल्प नहीं चाहिए। अधिराज कुछ बोलते उसके पहले ही अरुणिमा विक्रम के साथ बाहर निकल गई। अधिराज ने उन्हें रोकने की काफ़ी कोशिश किया, लेकिन वो अब नहीं रुके। अधिराज वापस आकर सोफे पर बैठते हुए बोले, आज मैंने एक बार फिर अपनी बहन को सिर्फ और सिर्फ उस शर्मा की वजह से खोया है और उसकी बेटी की वजह से। अगस्त्य नीचे आते हुए बोला, कब तक कब तक आप अपनी गलतियों का इल्ज़ाम दूसरे पर लगाना चाहते हैं डैड? आपने उन्हें खोया है अपनी और उनकी खुद की गलती की वजह से। अगर इन सब में कोई जिम्मेदार है तो वो सिर्फ और सिर्फ आप हैं। जिसे अपना बेटा नहीं दिखा उसे कुछ और क्या ही दिखेगा। अनामिका बोली, अगस्त्य तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो, जाओ यहाँ से। अधिराज उसे घूरते हुए बोले, अभी तुम्हें इतने से संतुष्टि नहीं मिली जो तुम मुझे यहाँ सुनाने आए हो, और मुझे पता है ये सब किसका किया धरा है। अगस्त्य हंसते हुए बोला, हम्म वही बताने आया था, हम कल इस घर से जा रहे हैं, वो भी हमेशा हमेशा के लिए। आप यहाँ आराम से एंजॉय कर सकते हैं, रह सकते हैं, जो मर्जी वो कर सकते हैं। अधिराज बोले, अगस्त्य तुम्हें समझ में भी आ रहा है तुम क्या बोल रहे हो? अगस्त्य बोला, जी डैड, मुझे बिल्कुल समझ में आ रहा है मैं क्या कर रहा हूँ। बोलकर टेबल से पानी का बोतल उठाते हुए जाने लगा। अधिराज बोले, अगर तुम यहाँ से जाओगे तो याद रखना कभी भी वापस नहीं आओगे, क्योंकि तुम्हारी गलतियों की लिमिट अब ख़त्म हो चुकी है और मेरी प्रॉपर्टी का एक पैसा भी नहीं मिलेगा तुम्हें। अनामिका बोली, अगस्त्य जाओ यहाँ से, हम इसके बारे में बाद में बात करेंगे। अगस्त्य बोला, जी बिल्कुल नहीं चाहिए आपका एक रुपया भी, पैसे की भूख आपको होगी मुझे नहीं। और वो तो मॉम और शानवी के वजह से मैं इस घर में अब तक था, लेकिन सॉरी अब नहीं, अब आपके घर में मुझे एक दिन भी रुकने में इंटरेस्ट नहीं है।
अधिराज बोले, अगस्त्य तुम्हें समझ में भी आ रहा है, ये सब उस लड़की की वजह से हो रहा है। अगस्त्य बोला, डैड, वो लड़की मेरी बीबी है और ये सब जो कुछ भी हो रहा है ना, आपके वजह से हो रहा है, ना कि किसी और की वजह से। बोलकर गुस्से में अपने रूम में आया। सानवी बाथरूम से बाहर निकलते हुए बोली, तुम कहीं गए थे क्या? मैं कब से आवाज़ दे रही थी। अगस्त्य गुस्से में बेड पर बैठा हुआ था। सानवी ने उसे इतने गुस्से में देखा तो उसके पास आई और उसका चेहरा अपने हाथ में लेते हुए बिना कुछ बोले उसके होठों को चूम लिया। अगस्त्य ने उसको कमर से पकड़ लिया। कुछ देर बाद उसे देखते हुए बोली, अब बताओ क्या हुआ? फिर से लड़ने गए थे क्या? अगस्त्य मुँह बनाते हुए बोला, मैं नहीं लड़ता किसी से और कल की हमारी टिकट है, हम कल जा रहे हैं, बोलकर बाथरूम में चला गया। सानवी अभी कुछ सोच ही रही थी कि उसका दरवाज़ा नॉक हुआ तो जाकर दरवाज़ा खोला तो सामने अनामिका को देखकर साइड हो गई। अनामिका अंदर आते हुए बोली, अगस्त्य कहाँ है? सानवी कुछ बोलती उसके पहले अगस्त्य बाहर आते हुए बोला, मॉम अब आप मुझे कुछ नहीं समझाएंगी क्योंकि मेरे पास अब और टाइम नहीं है। अनामिका बोली, हम्म, तुम दोनों अपना ख्याल रखना। अगस्त्य उनके गले लगते हुए बोला, I am sorry, मैं आपको हर्ट नहीं करना चाहता, लेकिन जाना ज़रूरी है। अनामिका ने सानवी को भी गले लगा लिया और फिर दोनों के सर पर हाथ रखते हुए बोली, खुश रहना और एक दूसरे का ख्याल रखना, लड़ाई बिल्कुल मत करना, बोलकर बाहर चली गई। अगस्त्य बेड पर बैठ गया। सानवी उसके पास बैठकर उसके हाथ पर अपना हाथ रखते हुए बोली, तुम्हें क्या लगता है बुआ जी निहारिका को एक्सेप्ट करेंगी? अगस्त्य बोला, पता नहीं, लेकिन जितना डैड को जानता हूँ उस हिसाब से मुझे नहीं लग रहा। सानवी बोली, हम्म, मगर मुझे लग रहा है जो काम हम दोनों नहीं कर पाए वो अच्छे से कर लेगी और अपने सास ससुर और हस्बैंड को संभाल भी लेगी। अगस्त्य बोला, वो कैसे? सानवी बोली, कुछ दिन बाद पता चल जाएगा। वैसे तुम्हें पता है दो दिन बाद क्या है? अगस्त्य बोला, हम्म, क्या है? सानवी अलमारी से कुछ ढूंढते हुए बोली, तुम्हें नहीं पता कि दो दिन बाद क्या है? यार इस दिन के लिए लोग एक साल से इंतज़ार करते हैं और तुम भूल गए। पता था मुझे शादी के बाद यही होगा। अगस्त्य उसके पास आकर बालों को साइड करते हुए बोला, वो तो मैं याद कर लूँगा, लेकिन दो दिन हमारा वेस्ट हो चुका है और तुम्हें नहीं लग रहा है कि तुम कुछ भूल रही हो? सानवी उसकी तरफ घूमते हुए बोली, हम्म, और वो क्या पतिदेव? अनामिका रूम में आई तो अधिराज तैयार हो रहे थे। उन्हें इस समय तैयार होते देखा तो उनके पास आते हुए बोली, आप अभी इस समय कहीं जा रहे हैं? अधिराज ने उन्हें देखा और अपना पर्स उठाते हुए बोले, कुछ काम है। अनामिका ने टाइम देखते हुए बोली, लेकिन इस समय कौन सा काम है?
अधिराज उनके पास आते हुए बोले, आप मेरी चिंता मत कीजिए, इस घर का ख्याल रखिएगा। मुझे इस समय दी के पास जाना ज़रूरी है, वो गुस्सा होकर गई हैं और वो सब लोग समर को भी नहीं छोड़ रहे हैं, इसलिए मुझे उनके पास होना ज़रूरी है। मैं उन्हें सुबह तक मना कर लाने की कोशिश करूँगा। अनामिका बोली, वो सब ठीक है, लेकिन समर की शादी हुई है। अधिराज बोले, आप जानती हैं उस शादी का कोई मतलब नहीं है। अनामिका बोली, आप अपनी जिद कर रहे हैं, जबकि आप भी अच्छे से जानते हैं कि शादी पूरी रीति रिवाज से हुई है। अधिराज बोले, तो आप क्या चाहती हैं, छोड़ दूं अपनी बहन को अकेले और समर को उस लड़की के साथ? कभी नहीं। अनामिका बोली, आप कानून के साथ खेलने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए बस मैं आपको समझा रही हूँ। अधिराज बोले, ऐसा कानून पैसे पर बिक जाता है अनामिका, और वो लड़की भी बिकेगी, आप देख लीजिएगा, उसकी भी कोई कीमत ज़रूर होगी। अनामिका बोली, और अगर नहीं बिकी तो? अधिराज बोले, आप अपने बेटे की भाषा बोल रही हैं, सबकी आप भी अच्छे से जानती हैं कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ। अब और कोई गलती मैं नहीं दोहराऊंगा, इसके लिए जो करना होगा वो सब करूँगा। बोलकर वैसे ही बाहर निकल गए। अगस्त्य शानवी से भी बात कर रहा था कि उसका फ़ोन बजा। देखा तो कुणाल का था, तो न चाहते हुए भी उसे फ़ोन उठाना पड़ा। वो हेलो बोलता कि उधर से कुणाल की घबराई हुई आवाज़ आई, अगस्त्य भाई प्लीज़ प्लीज़ हॉस्पिटल आ जा, ऋचा घर पर सीढ़ी से गिर गई है, काफ़ी ब्लड निकल रहा है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, प्लीज़ कुछ कर। अगस्त्य बोला, तू तू टेंशन ना ले, मैं बस निकल रहा हूँ, दस मिनट लगेगा। शानवी बोली, क्या हुआ? अगस्त्य अपनी गाड़ी की चाबी ढूंढते हुए बोला, ऋचा सीढ़ी से गिर गई है, मैं हॉस्पिटल जा रहा हूँ, तुम तुम अपना ख्याल रखना। शानवी बोली, मैं भी साथ चल रही हूँ। अगस्त्य बोला, नहीं तुम कहीं नहीं जाओगी। शानवी चाबी उठाते हुए बोली, चलो प्लीज़ बहस बाद में कर लेना। बोल उसका हाथ पकड़कर बाहर निकल गई। शानवी आकर ड्राइविंग सीट पर बैठते हुए बोली, चलो। अगस्त्य बोला, यार तुम्हें जाने की क्या ज़रूरत थी, मैं जा रहा था ना, मैं देख लेता सब कुछ। शानवी गाड़ी स्टार्ट करते हुए बोली, हम्म पता है तुम सब कुछ कर सकते हो, लेकिन मुझे जाना है। दोनों ने हमें हर सिचुएशन में सपोर्ट किया है, अगस्त्य हम उन्हें ऐसे नहीं छोड़ सकते हैं। अगस्त्य बाहर देख रहा था, लेकिन उसके चेहरे से घबराहट साफ दिख रहा था। शानवी उसके हाथ पर अपना हाथ रखते हुए बोली, रिलैक्स, कुछ नहीं होगा। अगस्त्य बोला, हम्म। आधे घंटे में दोनों हॉस्पिटल पहुंच गए। कुणाल डॉक्टर के साथ अंदर था। अगस्त्य भी बिना कोई देर के अंदर चला गया। शानवी बाहर हाल में नर्स से बात कर रही थी कि ऋचा की क्या सिचुएशन है। रजत और नेहा भी हॉस्पिटल आ गए। रजत बिना देरी के अंदर चला गया। नेहा शानवी के पास आते हुए बोली, क्या हुआ अचानक से उसे, मतलब यार? शानवी बोली, हम्म अगस्त्य अंदर है, रिलैक्स, कुछ नहीं होगा, सब ठीक होगा, बैठ जाओ। नेहा बोली, लेकिन यार मतलब वो इतनी लापरवाह कैसे हो सकती है, वो भी इस सिचुएशन में? शानवी बोली, मतलब क्या है, किस सिचुएशन की बात कर रही हो? नेहा बोली, शी इज़ प्रेग्नेंट. शानवी बोली, व्हाट? नेहा बोली, हम्म आज शाम को ही पता चला मुझे भी।
शानवी कुछ सोचते हुए बैठ गई। नेहा भी अब उसके पास ही आकर बैठ गई। अगस्त्य, रजत, कुणाल अभी तक कोई भी बाहर नहीं आया था। आधे घंटे बाद अगस्त्य बाहर आया। शानवी जल्दी से उसके पास आते हुए बोली, सब ठीक है ना? मतलब रीचा वो ठीक है? नेहा भी उसे ही देख रही थी। अगस्त्य बिना किसी भाव के बोला, वो ठीक है। शानवी बोली, और उसका बेबी वो ठीक है? अगस्त्य अब कुछ नहीं बोला और अपने केबिन में चला गया। शानवी ने नेहा को देखा तो उसने उसे जाने का इशारा किया। शानवी उसके पीछे अंदर केबिन में आई तो अगस्त्य खिड़की के पास खड़ा बाहर देख रहा था। शानवी बोली, क्या हुआ, सब ठीक है ना? रीचा ठीक है? अगस्त्य बोला, हम्म, लेकिन होश में आने में टाइम लगेगा, शायद सुबह भी हो सकता है, काफ़ी ब्लड लॉस हो चुका है। शानवी बोली, हम्म, और जो कुछ देर पहले पूछा वो? अगस्त्य अब उसकी तरफ देखते हुए बोला, उसका कोई मतलब नहीं है, वो बस दो महीने का था। शानवी बोली, अगस्त्य उनकी उम्मीद जुड़ी थी उससे, वो उनका पहला बेबी था। अगस्त्य बोला, हम्म, जानता हूँ, लेकिन उसका मिसकैरेज पहले ही हो चुका था यहाँ आने से पहले। शानवी बोली, कुणाल वो ठीक है? अगस्त्य बोला, हम्म, फिलहाल उसके लिए रीचा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए खुद को संभाले हुए है। शानवी बोली, और उसकी फैमिली, वो लोग नहीं आएंगे? अगस्त्य बोला, रीचा के मॉम डैड बाहर गए हैं और कुणाल के डैड, उनको तुम जानती हो। मुझे तो समझ नहीं आता हमारे पेरेंट हमेशा अपनी मनमानी क्यों करते हैं, हमें समझते क्यों नहीं हैं यार। क्या हमेशा हम ही गलत होते हैं कि अपनी लाइफ का एक डिसीजन नहीं ले सकते? शानवी आकर उसके सीने से लगते हुए बोली, सब ठीक हो जाएगा, प्लीज़ ज़्यादा टेंशन ना लो, कुणाल और रीचा को ज़रूरत है हमारी। अगस्त्य आंखें बंद करके उस पर अपनी पकड़ कसते हुए बोला, हम्म, मैं टिकट कैंसिल कर दूंगा। कुछ देर बाद शानवी उसे देखते हुए बोली, नहीं प्लीज़ तुम जाओ, मैं हूँ ना, तुम अपनी ट्रेनिंग पूरा करके आओ, ये ज़रूरी है तुम्हारे फ्यूचर के लिए, हमारे फ्यूचर के लिए। अगस्त्य अब बहस नहीं करना चाहता था इसलिए कुछ नहीं बोला। कुछ देर बाद अगस्त्य कुणाल के पास चला गया और शानवी बाहर नेहा के पास आते हुए बोली, रजत कहाँ है? नेहा बोली, वो अंदर है, अभी बाहर नहीं आया है, शायद कुणाल के पास होगा। शानवी बोली, हम्म। अगस्त्य बोल रहा था उसे सुबह तक होश आ जाएगा, कुणाल को ज़रूरत है अभी अपने दोस्तों की। नेहा बोली, हम्म, और मुझे भी नहीं जाना और तुम फोर्स नहीं करोगी। शानवी बोली, ठीक है, अंदर चलो, तुम्हारे यहाँ बैठने से उसे होश नहीं आ जाएगा। अगस्त्य, कुणाल, रजत सब हैं उसके पास। नेहा ने उसकी तरफ देखा तो शानवी उसका हाथ पकड़ते हुए बोली, अंदर चलो, जो होना था हो चुका है, हमें उसे मिलकर इस सिचुएशन से बाहर निकालना है, वो अब जल्द से जल्द ठीक हो जाए, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। नेहा बोली, मतलब उसका बेबी?
शानवी बोली, जो सोच रही हो वही हुआ है और उसके एक पैर हाथ में भी फ्रैक्चर हुआ है, सर पर भी काफ़ी चोट लगी है। नेहा बोली, यार ये सब? शानवी बोली, नेहा चलो, और उसका हाथ पकड़कर अंदर ले गई। सुबह सात बजे कुणाल ऋचा के पास बैठे बैठे ही सो चुका था। रजत और अगस्त्य भी सोफे पर ही सो चुके थे। शानवी ने अंदर आकर ये सब देखा तो अगस्त्य को उठाते हुए बोली, अगस्त्य प्लीज़ उठो, सुबह हो गई है। अगस्त्य झटके से आंखें खोलते हुए उठकर बैठ गया। सामने देखा तो सब सो रहे थे। शानवी बोली, यार चेक करो ना, इसे होश कब तक आएगा? तुम सब लोग सो रहे हो यहाँ पर, मरीज के साथ डॉक्टर भी सोते हैं क्या? वो भी तीनों के तीनों। अगस्त्य से उठते हुए ऋचा को चेक किया और फिर रजत कुणाल को उठाते हुए बोला, चलो उठ जाओ, ऋचा को किसी भी टाइम होश आ जाएगा। कुणाल उठकर बैठ गया लेकिन बोला कुछ भी नहीं। शानवी बोली, देखो तुम तीनों बाहर जाओ और फ्रेश होकर आओ, यार ऐसे सड़ा हुआ मुंह मत बनाओ, जो होना था हो चुका है, हमें उसे गिल्टी फील नहीं करवाना है कि सब कुछ उसकी लापरवाही के वजह से हुआ है। प्लीज़ कुणाल, ऋचा के लिए, अपने प्यार के लिए इतना तो कर सकते हो। कुणाल ने उसे देखा फिर उठकर बाहर चला गया। रजत ने अगस्त्य से उसके बारे में पूछा और वो भी कुणाल के पीछे चला गया। अगस्त्य ऋचा को चेक करते हुए बोला, तुम घर जाने वाली हो या? शानवी ऋचा को होश आने दो, फिर देखते हैं। अगस्त्य अब कुछ नहीं बोला, वहीं बैठ गया। शानवी भी आकर उसके पास ही बैठ गई, लेकिन उसका मूड उखड़ा हुआ था जो उसके चेहरे से ही लग रहा था। एक घंटे बाद ऋचा को होश आया तो सामने देखा जहां कुणाल उसका हाथ पकड़कर बैठा हुआ था। ऋचा ने कुछ बोलना चाहा लेकिन कुणाल उसका हाथ पकड़कर चूमते हुए बोला, प्लीज़ कुछ मत बोलो, सब ठीक है और कुछ नहीं चाहिए मुझे। ऋचा बोली, कुणाल। कुणाल उसके सर पर हाथ रखते हुए बोला, हम बाद में प्लान करेंगे ना, अभी तो हमारा मनाली का प्लान भी बाकी है और तुम ऐसे नहीं छूट सकती, इसलिए अभी बस आराम करो। ऋचा ने अब आंखें बंद करते हुए चेहरा दूसरी तरफ घुमा लिया। कुणाल बोला, ऋचा प्लीज़ यार मेरी तरफ देखो ना, मेरे लिए तुम काफ़ी हो और कुछ भी नहीं, प्लीज़। ऋचा अब उसे देखते हुए बोली, सॉरी मुझे ध्यान रखना चाहिए था, प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। मैं फिर एक गहरी सांस लेते हुए बोली, हमारे बच्चे को नहीं बचा पाई। कुणाल उसका सर चूमते हुए बोला, कोई ज़रूरत नहीं है, वो शायद हमारी किस्मत में था ही नहीं, इसलिए तो ये सब हुआ, वरना आज तक क्यों नहीं हुआ। ऋचा बोली, और कोई नहीं आया? शानवी अंदर आते हुए बोली, यार तुमने तो हम सबको परेशान कर दिया था, ऐसे भी कोई करता है क्या? फिर दरवाजे की तरफ देखते हुए बोली, आ जाओ। दो, दो लोग अंदर आए तो पूरा रूम बैलून से डेकोरेट करवा दिया और साथ कुछ गुलाब के फूल भी लगा दिए। ऋचा ने उसे देखा तो शानवी उसके पास आते हुए बोली, कुणाल तुमसे बहुत प्यार करता है, इसलिए प्लीज़ खुश रहो, क्योंकि जो होना था वो हो चुका है, लेकिन जो सामने है प्लीज़ उसे हर्ट मत करो, कल से बहुत रोया है तुम्हारे लिए। और रूम को देखकर लगना चाहिए यार कि किसी लव बर्ड का रूम, तभी तो अच्छी अच्छी फीलिंग आएगी।
ऋचा ने कुणाल को देखा और उसका हाथ पकड़ लिया। कुणाल उसके सर पर हाथ रखकर वापस से उसे चूम लिया। रजत नेहा भी आकर मिले। अगस्त्य नहीं आया। शानवी रजत को देखते हुए बोली, अगस्त्य कहाँ है? कुछ देर पहले तो यहीं था, तो अब कहाँ गायब हो गया? रजत बोला, हम्म पता नहीं, मुझे तो लगा यही होगा, लेकिन शायद चला गया होगा। ऋचा बोली, तुम दोनों का तो फ्लाइट था ना आज तो? शानवी बोली, मैं नहीं जा रही, सिर्फ वही जाएगा, हम साथ में कभी और चले जाएंगे। ऋचा के साथ साथ बाकी सब भी अब उसे देखने लगे। आखिर चलता क्या है इस लड़की के दिमाग में, कब क्या करती है, सोचती भी है या बस जो मन में आए करने लगती है। ऋचा उसे अपने पास बुलाते हुए बोली, मैं ठीक हूँ, प्लीज़ तुम चली जाओ उसके साथ, वो कुणाल से ज़्यादा चाहता है तुम्हें। शानवी बोली, हम्म पता है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि वो चला जाए ताकि मैं यहाँ का सिचुएशन संभाल सकूँ। घर पर भी काफ़ी कुछ उलझा हुआ है। कुणाल उठते हुए बोला, हम्म चलो बाहर बात करनी है तुमसे। और ऋचा को रजत और नेहा को देखने को बोल शानवी के साथ बाहर आया। शानवी बोली, क्या हुआ, क्या बात करनी है? कुणाल बोला, तुम अगस्त्य के साथ जा रही हो और इस बार मैं तुमसे साफ साफ बोल रहा हूँ कि तुम जाओगी उसके साथ, और इसके लिए ना तो मुझे कोई सफाई सुननी है और ना ही कोई बकवास। इसलिए अब घर जाओ, पैकिंग हो गई होगी तो निकलो। अब और उसे हर्ट होते हुए मैं नहीं देख सकता। जब मैं तुम्हारे लिए स्टैंड ले सकता हूँ तो उसके लिए भी लूँगा। अगस्त्य सामने से आते हुए बोला। ऋचा को होश आ गया। कुणाल बोला, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अगस्त्य अंदर जाते हुए बोला, यहाँ से तुम्हारा क्या मतलब है, मैं कल से यहीं हूँ। वो बस एक कॉल करने गया था, बोलकर अंदर चला गया। कुणाल अब शानवी को देखते हुए बोला, प्लीज़ उसे हर्ट मत करो, पहले ही काफ़ी हो चुका है। शानवी कुछ नहीं बोली, लेकिन उसे भी लग रहा था कल की बातों से कहीं ना कहीं वो नाराज़ है। अगस्त्य रूम में आया और इतना डेकोरेट देखा, फिर ऋचा को देखते हुए बोला, और मोटी गिरना था तो पहले बता देती यार, ऐसे भी कोई करता है क्या? ऋचा कुछ नहीं बोली, बस उसे देख रही थी। तो अगस्त्य उसके पास आकर बैठते हुए बोला, सब ठीक है ना? ऋचा बोली, हम्म। अगस्त्य उसका सर सहलाते हुए बोला, सब ठीक हो जाएगा, आराम कर। ऋचा बोली, तू जा रहा है? अगस्त्य अब अपना फ़ोन चेक करते हुए बोला, प्लीज़ तू आराम कर, फालतू बातों के बारे में बात में बात करेंगे, मुझे एक ज़रूरी काम है, मैं आकर मिलता हूँ, तब तक तू आराम से कुणाल को पका। बोल एक नज़र कुणाल को देखकर बाहर निकल गया। कुणाल अब बैठते हुए बोला, इन दोनों का ना मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आता। रजत सबको चाय लेकर नेहा के साथ अंदर आते हुए बोला, मुझे तो पहले से ही समझ नहीं आता है। ऋचा बोली, शानवी कहाँ है? कुणाल बोला, बाहर। ऋचा उसके हाथ पर अपना हाथ रखते हुए बोली, सब ठीक हो जाएगा, वो संभाल लेगी, तुम दोनों चिंता मत करो। अगस्त्य बाहर आकर गाड़ी में बैठा तो शानवी पहले से ही उसका इंतज़ार कर रही थी। अगस्त्य बिना उससे कुछ बोले गाड़ी आगे बढ़ा दिया। शानवी कुछ सोचकर बाहर देखने लगी। कुछ देर में दोनों घर पहुंचे तो अभी तक घर में शांति थी। अनामिका ने दोनों को देखा तो कई सारे सवाल थे।
जिन्हें समझते हुए अगस्त्य उनके पास आते हुए बोला, मॉम, वो ऋचा सीढ़ी से गिर गई थी, इसलिए हम दोनों को हॉस्पिटल जाना पड़ा, लेकिन अब वो ठीक है। अनामिका बोली हम्म फ्रेश हो जाओ और आकर नाश्ता करो, और जाना नहीं है क्या तुम दोनों को? अगस्त्य बोला, बाद में बात करते हैं, बोलकर अपने रूम में चला गया। अनामिका बोली, सानवी बेटा, ऋचा ठीक तो है ना? सानवी बोली हम्म फ़िलहाल के लिए ठीक है, लेकिन काफ़ी चोटी लगी है और शायद उसे इस समय अपनी फैमिली की सबसे ज़्यादा ज़रूरत भी है। अनामिका बोली, मैं मिल लेती हूँ क्योंकि भाई साहब और भाभी तो है नहीं, और तुम दोनों ने क्या सोचा है? सानवी बोली, पता नहीं माँ क्या चल रहा है, मैं अगस्त्य से बात करती हूँ। बोलकर उसके पीछे रूम में आई तो अगस्त्य बाथरूम में था, तो उसके कपड़े निकाल कर बाहर बेड पर रख दिया। कुछ देर बाद अगस्त्य बाहर आया और बेड से शर्ट उठा कर पहन लिया, लेकिन सानवी की तरफ नहीं देखा। सानवी उसके सामने आते हुए बोली, क्या हुआ, नाराज़ हो? अगस्त्य बोला, नहीं। सानवी बोली, क्या सोचा है? अगस्त्य बोला, किस बारे में? सानवी बोली, जाने के बारे में। अगस्त्य बोला, चलो फ्रेश होकर नाश्ता करो, उसके बाद मुझे हॉस्पिटल जाना है, ऋचा को ज़रूरत है हमारी। सानवी बोली, मतलब तुम नहीं जाओगे? अगस्त्य अब बिना बोले बाहर जाने को हुआ। सानवी पीछे से बोली, अगस्त्य कुछ पूछ रही हूँ मैं। अगस्त्य रुक कर उसे देखते हुए बोला, नहीं नहीं जा रहा हूँ, मैंने अपना नाम वापस ले लिया है क्योंकि मैं। फिर कुछ रुकते हुए बोला, मैं तुम्हारे साथ जाना चाहता था। फिर खुद से बोला, अपने लाइफ का इतना बड़ा एक्सपीरियंस मैं तुम्हारे साथ शेयर करना चाहता था, लेकिन। सानवी ने उसे शांत देखा तो उसके पास आते हुए बोली, मेरी वजह से नहीं जा रहे हो, इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी थी और वो भी मेरी वजह से तुमने। अगस्त्य दूसरी तरफ देखते हुए बोला, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसे और भी बहुत सारे मौके मिलेंगे और मैंने किसी ज़रूरत वाले को ये मौका दे दिया है। सानवी बोली, हम्म ठीक है, तो मेरी तरफ देखकर बोलो कि नाराज़ भी नहीं हो और ये सब जो कर रहे हो मेरी वजह से नहीं कर रहे हो। अगस्त्य बोला, लेट हो रहा है। सानवी बोली, ठीक है जाओ, मैं आ जाऊंगी। अगस्त्य सब बिना कुछ बोले बाहर चला गया। सानवी खुद से बोली, डफर कहीं का, बोल नहीं सकता था कि नाराज़ है, लेकिन कोई नहीं, चलो मैं मना लूँगी, बोलकर बाथरूम में चली गई। अगस्त्य नीचे आया और नाश्ता करके वापस से अनामिका के साथ हॉस्पिटल के लिए निकल गया। सानवी नीचे आई तो बस शिवानी और युग ही बैठे हुए थे। सानवी उसके पास बैठते हुए, भाभी माँ कहाँ है और बाकी सब लोग? शिवानी बोली, माँ अगस्त्य भैया के साथ हॉस्पिटल गई हैं, अनुभव ऑफिस और पापा को तो जानती हो, बुआ जी को मनाने में लगे हुए हैं, और तुम बैठो मैं नाश्ता लगाती हूँ। सानवी बोली, नहीं अभी भूख नहीं है, बोलकर युग के साथ बैठ गई। शिवानी बोली, ऋचा ठीक तो है ना? सानवी बोली, भाभी फिलहाल में अभी ठीक है, बोलकर युग के साथ खेलने लगी। दो दिन बाद ऋचा को अब घर पर शिफ्ट कर दिया, लेकिन एक महीने का उसे पूरा बेड रेस्ट था।
रात को अगस्त्य हॉस्पिटल डायरेक्ट उससे मिलने आया तो ऋचा उसे देखते हुए बोली, यार मैं ठीक हूँ, तुम लोग फालतू में मुझे अब टॉर्चर कर रहे हो, बारी बारी से आकर बस पका रहे हो। अगस्त्य बोला, हम्म दिख रहा है, इसलिए अब शांति से ठीक हो जाओ, फिर हम नहीं आएंगे तुम्हें डिस्टर्ब करने, ठीक है? ऋचा बोली, तू नाराज़ है क्या शानवी से? अगस्त्य बोला, नहीं। ऋचा बोली, हम्म तो तू दो दिन से यहाँ क्या कर रहा है, जबकि तेरी शादी को अभी एक हफ्ते भी नहीं हुए हैं? अगस्त्य बोला, कुणाल हॉस्पिटल गया है तो कोई तो रहेगा ना तेरे पास तेरा टॉर्चर सहने के लिए, और मेरी शादी हो चुकी है ना, और इतना काफ़ी है मेरी बीबी के लिए और शायद मेरे लिए भी। फिर खुद से बोला, उसे सारी दुनिया से फुर्सत मिले तब ना वो हम दोनों के बारे में सोचे। ऋचा बोली, अगस्त्य यार कुछ भी मत बोल, और तुम्हें पता है आज क्या है? अगस्त्य बोला, कुछ भी हो, मुझे इंटरेस्ट नहीं है जानने में। ऋचा बोली, अच्छा ठीक है, शानवी कहाँ है, उससे बात किया है तुमने? अगस्त्य बोला, हम्म। ऋचा बोली, तो तुम्हारे चेहरे से ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम उससे नाराज़ हो? अगस्त्य बोला, यार तू पका मत, ऐसा कुछ भी नहीं है। ऋचा बोली, मत बता, लेकिन चिल्ला क्यों रहा है? कुछ देर बाद कुणाल अंदर आया तो उसके हाथ में ढेर सारा रेड रोज़ था। ऋचा बोली, तुम्हें याद था? कुणाल उसे रोज़ देकर सर पर किस करते हुए बोला, लव you, और आज तक भूला हूँ जो आज भूल जाऊँगा। ऋचा बोली, thank you. अगस्त्य बोला, ये क्या है? ऋचा उसे घूरते हुए बोली, बेटा अभी से भी याद कर लो वरना पिट जाओगे। अगस्त्य ने दोनों को देखा। कुणाल बोला, भाई आज रोज़ डे है, वैलेंटाइन वीक शुरू हो चुका है और तू हमसे पूछ रहा है आज क्या है? अगस्त्य कुछ सोचते हुए खुद से बोला, वो अच्छा, इसलिए मैडम दो दिन पहले से पूछ रही थी, लेकिन सारी बातें मैं ही क्यों याद रखूं, उसे भी तो याद रखना चाहिए। दो दिन से घर नहीं गया, लेकिन एक बार भी उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तब तक उसका फ़ोन बजा। ऋचा शानवी का है, उठा लो। अगस्त्य ने देखा तो सच में शानवी का था, तो दोनों को देखते हुए बोला, मैं चलता हूँ, सुबह आऊँगा। ऋचा बोली, क्यों आज नहीं रुकना, आज भी रुक जाओ, हमें तो कोई दिक्कत नहीं है, क्यों कुणाल? कुणाल अगस्त्य को देखते हुए बोला, हम्म, लेकिन मुझे उम्मीद है आज अगस्त्य नहीं रुकेगा, क्यों डॉक्टर साहब? अगस्त्य ने देखा शानवी का फ़ोन तीन बार आकर कट चुका था। फिर व्हाट्सएप चेक किया जिसमें कई सारे मैसेज पड़े थे, कहाँ हो, कब आ रहे हो, और अगर आज घर नहीं आए तो समझ लेना आगे क्या होगा, मुझे भी नहीं पता है। तो दोनों को देखते हुए खुद से बोला, बस मैडम को धमकी देने के अलावा कुछ और भी आता है? बिल्कुल भी नहीं। ऋचा उसे देखते हुए बोली, क्या हुआ, आज फिर यहीं रुकने वाले हो? अगस्त्य से उठते हुए बोला, तुम आराम करो, मैं चलता हूँ, क्योंकि मैं अब तुम दोनों को डिस्टर्ब नहीं करना चाहता। ऋचा बोली, लेकिन हमें तो कोई डिस्टर्ब नहीं हुआ, क्यों कुणाल? कुणाल अगस्त्य को देख रहा था जो अपने फ़ोन को देख रहा था। अगस्त्य बोला, कुणाल इसका ध्यान रखना, मैं सुबह आऊँगा, और ऋचा को अपना ध्यान रखने को बोलकर बाहर निकल गया।
ऋचा बोली, कुणाल, क्या लग रहा है दोनों का? कुणाल उसे देखते हुए बोला, आई लव यू, और मुझे तो मेरी बीबी के बारे में सोचना है, मैं किसी और के बारे में क्यों सोचूं? और वैसे भी वो दोनों अपना देख लेंगे, तुम ये बताओ मेरे बारे में क्या ख्याल है? ऋचा अपना एक हाथ उठाते हुए बोली, मेरा तो। कुणाल बोला, हम्म, दो मिनट वेट करो, मैं सूप लेकर आ रहा हूँ, फिर आराम से बात करेंगे, बोलकर किचन में चला गया। अगस्त्य गाड़ी चलाते हुए टाइम देख रहा था, नौ बज चुके थे। शानवी ने कितना सारा कॉल किया, मैसेज किया, लेकिन उसने एक भी नहीं उठाया और ना ही कोई मैसेज का रिप्लाई दिया। घर पर शानवी अपने रूम में चक्कर काट रही थी। अगस्त्य से उसका कॉल नहीं उठा रहा था, दो दिन से अच्छे से बात भी नहीं किया, आया भी नहीं। ऋचा का बोलकर वहीं पर रुक गया। सुबह अनामिका भी अधिराज के साथ किसी ज़रूरी काम से बाहर चली गई, कब आएंगी पता नहीं। कुछ देर पहले अनुभव भी शिवानी के साथ बाहर डिनर के लिए चला गया था। इस समय शानवी घर में अकेली थी और अगस्त्य से उसका कॉल ही नहीं उठा रहा था और ना ही कोई मैसेज का रिप्लाई किया। कुछ देर वेट किया, फिर कुछ सोचकर उसे कॉल किया, लेकिन इस बार भी उसका फ़ोन बिजी बता रहा था, तो फ़ोन बेड पर फेंकते हुए बोली, यार नाराज़ हैं तो सामने भी तो आना चाहिए ना, ये कौन सी नाराज़गी है कि ना तो फ़ोन उठाओ और ना ही सामने आओ। दो सेकंड बाद फ़ोन बजा, देखा तो ऋचा का था, तो उठा लिया। ऋचा ने कुछ बोला तो शानवी हम्म ओके थैंक यू बोलकर फ़ोन रख दिया। कुछ देर बाद शानवी नीचे आई तो अगस्त्य भी सेम टाइम पर अंदर आया। दोनों ने एक दूसरे को देखा, लेकिन अब दोनों में से किसी ने कुछ भी नहीं बोला। अगस्त्य सोच रहा था कि शानवी बोले और शानवी का कॉल नहीं उठाया, इसलिए उसने भी कुछ नहीं बोला और आकर सोफे पर बैठ गई। अगस्त्य ऊपर रूम में आया, लेकिन दिल दिमाग का शांत था। ये कौन सा मतलब हुआ, एक तो वो नाराज़ और मनाने के बजाय बोल भी नहीं रही है। तो अंदर गया, फ्रेश हुआ, लेकिन शानवी अभी भी नहीं आई थी। कुछ देर तक इंतज़ार किया, जब वो वापस से रूम में नहीं आई तो गुस्से में नीचे आया और उसका हाथ पकड़कर गोद में उठा लिया। शानवी अभी भी कुछ नहीं बोली। अगस्त्य अपने रूम में लाकर उसे छोड़ते हुए बोला, ये क्या है? शानवी बोली, मुझे तो नहीं दिख रहा, तुम्हें दिख रहा है तो बता दो, मैं भी जान लूँगी क्या है। अगस्त्य बोला, शानवी। शानवी बोली, खाना खाओगे तो जाकर खुद गर्म कर लो, अभी मुझे किचन में जाना अलाउ नहीं है, इसलिए मैं नहीं जा सकती हूँ, और भाभी है नहीं, और बाकी सब लोगों को भी मैंने छुट्टी दे दिया है। अगस्त्य से इरिटेट होते हुए बोला, हद होती है यार, दो दिन में तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ा, हमारी शादी के एक हफ्ते भी नहीं हुए और हम एक हज़ार बार लड़ चुके हैं। शानवी बोली, हम्म, तो मैं भी कब से फ़ोन कर रही हूँ, एक तो तुम उठा नहीं रहे हो और।
अगस्त्य उसके पास आते हुए बोला, और कुछ भी नहीं। शानवी बोली, बहुत कुछ है, लेकिन तुम्हारे पास वक्त कहाँ है? अगस्त्य बोला, इसका चुनाव भी तो तुमने ही किया है, पहले भी तुम्हें सबकी पड़ी थी और आज भी तुम्हें बस सबकी पड़ी है। मैं हूँ ही कौन तुम्हारे लाइफ में? शानवी बोली हम्म ठीक है। तो जब तुमने सब कुछ खुद से डिसाइड कर लिया तो फिर? अगस्त्य गुस्से से उसका हाथ पकड़ते हुए बोला तो फिर का क्या मतलब है यार, तुम मुझे हर्ट कर रही हो और? शानवी बोली, और दो दिन से जो तुमने किया है वो क्या था? अगस्त्य बोला, मैं गुस्सा था क्योंकि तुम्हें बस सबकी पड़ी रहती है, हमारे बारे में सोचती भी नहीं हो। शानवी बोली, ये भी तुमने खुद से ही डिसाइड कर लिया। अगस्त्य सब उसे छोड़ते हुए बोला, जो दिख रहा है वही बोल रहा हूँ। शानवी उसका हाथ पकड़ते हुए बोली, जो दिखे वो सब सही हो ज़रूरी तो नहीं है, और नाराज़ थे तो मनाने का मौका भी तो मिलना चाहिए सामने वाले को। और ऋचा कुणाल ने हमेशा हमारा साथ दिया है, और अगर इस समय भी हम उन्हें अकेला छोड़ देंगे तो बाकी उनकी फैमिली के बारे में भी तुम सब कुछ अच्छे से जानते हो। अगस्त्य से बोला तो इस बात को हम आराम से भी तो डिस्कस कर सकते थे ना? शानवी बोली, और वो कब करने वाले थे, क्योंकि दो दिन से तो तुमने मुंह फुलाया हुआ है। अगस्त्य से बोला हम्म ठीक है, तो अब भी गुस्सा हूँ मनाओ। शानवी बोली, सच में? अगस्त्य से बोला, बिल्कुल मिसेस रावत, आज तक आपने मुझे जितना भी परेशान किया है सबका सूद समेत हिसाब कीजिए, वरना भूल जाइए कि मैं। शानवी उसके गले में हाथ डालते हुए बोली, मैं तो कब से तैयार हूँ हिसाब करने के लिए, तुम ही भाग रहे हो अपनी बीबी से। अगस्त्य को उसकी साँसें अपने ऊपर पड़ने से अचानक से घबराहट होने लगी तो शानवी को अपने पास खींच लिया और कमर पर उसके हाथ कस गए। अभी कुछ देर पहले इतना कुछ था और अब अचानक से पूरा माहौल चेंज हो चुका था। शानवी ने उसे देखा और कुछ सोचते हुए बोली, आंखें बंद करो। अगस्त्य ने सवालिया नज़रों से उसे देखा तो शानवी बोली, प्लीज़। अगस्त्य ने अब आंखें बंद कर लिया। शानवी अब उसकी आंखों पर पट्टी बांधते हुए कान के पास बोली, बस दस मिनट, और अपने कमर से उसका हाथ हटा दिया। अगस्त्य बोला, तुम दूर नहीं जा सकती हो वरना मैं आंखें खोल दूंगा। शानवी बोली, यही हूँ यार, तुम लड़के हस्बैंड बनने के बाद इतना बदल क्यों जाते हो? अगस्त्य बोला, यही सवाल हम लड़कों का भी होता है कि शादी के बाद तुम लड़कियां बदल क्यों जाती हो। शानवी बोली, हम्म समझ गई मैं तुम लड़कों की फीलिंग। अब दस मिनट से ज़्यादा हो गया लेकिन शानवी की कोई आवाज़ नहीं आई। अगस्त्य बोला, शानवी मैं अब आंखें खोल दूंगा यार, कितनी देर लगाओगी? शानवी बोली, सोचना भी मत, बस पाँच मिनट और। अगस्त्य बोला, तुम क्या कर रही हो, कुछ बताओगी भी? शानवी बोली, दो मिनट और पतिदेव, सब पता चल जाएगा। अगस्त्य खुद से बोला, आखिर चल क्या रहा है, कहीं कुछ कांड ना करे ये लड़की, बस महादेव बचा लीजिएगा मुझे। आधा घंटा हो गया लेकिन शानवी का दो मिनट खत्म ही नहीं हो रहा था।
अगस्त्य बोला, शानवी यार तुम्हारा दो मिनट खत्म होगा या फिर रात भर मुझे ऐसे ही रखना है? कहीं तुम मुझे फिर से परेशान तो नहीं कर रही हो? शानवी बोली, ओके ओके, बस एक सेकेंड। और उसके आँख से पट्टी हटाते हुए बोली, जब बोलूँगी तब खोलना अभी नहीं। अगस्त्य बोला, शानवी। शानवी बोली, हम्म पता है तुम मुझे मुझसे ज़्यादा प्यार करते हो और भी बहुत कुछ, लेकिन पतिदेव थोड़ा सा वेट कर लीजिए ना। अगस्त्य बोला, हम्म इसलिए हर बात पर अपनी जिद करके इतना परेशान करती हो, लेकिन इस बार कोई मनमानी नहीं चलेगी। शानवी बोली, हम्म अब आंखें खोल सकते हो। अगस्त्य ने आंखें खोला तो लाइट ऑफ थी, पूरे रूम में अंधेरा था। अगस्त्य कुछ बोलता उससे पहले शानवी ने लाइट ऑन किया तो पूरा रूम अलग अलग गुलाब के फूलों से भरा हुआ था और सामने केक के साथ लिखा हुआ था, happy rose day my handsome hunk. Agastya ने अब शानवी को देखा तो वो उसके सामने कान पकड़ते हुए बोली, अभी भी नाराज हो? प्लीज़ इससे ज़्यादा समझ नहीं आया, पहली बार था ना, तो प्लीज़ मान जाओ। अगस्त्य कुछ सोचकर उसे अपने पास खींचते हुए बोला, ये सब किसका आइडिया था? शानवी बोली, मेरा। क्यों, तुम्हें भरोसा नहीं है क्या यार? इतना तो कर ही सकती हूँ मैं, तुम मुझ पर शक कर रहे हो। अगस्त्य बोला, बिल्कुल नहीं, बोल के उसके ऊपर झुकते हुए बोला, जब कोई इतना स्पेशल फील करवाए तो बेचारा मैं कब तक नाराज़ हो सकता हूँ, लेकिन मुझे कुछ और भी चाहिए। शानवी बोली, पहले केक कट करो, इतना मेहनत किया है मैंने। अगस्त्य उसके सर पर किस करते हुए बोला, I love you. शानवी ने उसे देखकर आंखें बंद कर लिया। अगस्त्य बारी बारी से उसकी आंखों को चूमते हुए बोला, ये सब इतना जल्दी कैसे किया, जबकि मैंने तो बताया नहीं था कि मैं आऊँगा तो फिर? शानवी उसके सीने से लगते हुए बोली, लेकिन मुझे पता था कि तुम आओगे, इसलिए मैंने पहले से ही सब आर्डर देकर मंगा दिया था। अगस्त्य बोला, हम्म कैसे पता था कि मैं आऊँगा और तब से वो सब क्या था? शानवी अब उसे देखते हुए बोली, रिवेंज जो दो दिन से तुमने मुझे परेशान किया उसका। अगस्त्य उसे अपने करीब करते हुए बोला, अच्छा तो वो रिवेंज था, तो फिर आगे का क्या प्लान है बीबी? क्योंकि मेरा मूड ऑलरेडी तुम ये सब दिखाकर चेंज कर चुकी हो। शानवी बोली, केक कट करो। अगस्त्य बोला, हम्म उसके बाद तैयार रहना, काफ़ी पनिशमेंट बाकी है। शानवी बोली, हम्म चलो। अगस्त्य आकर उसके साथ केक कट किया और अपने खाते हुए बोला, हैप्पी रोज डे बीबी। शानवी उसे घूरते हुए बोली, ये क्या है? अगस्त्य बोला, काफ़ी टेस्टी था यार, इसलिए कंट्रोल नहीं हुआ, तुम भी मुझे खिला सकती हो, बोलकर उसे पूरी तरह इग्नोर कर दिया। शानवी बोली, मुझे नहीं खाना और ना ही खिलाना है, सारा खा जाओ। अगस्त्य बोला, मत खाओ, अब तुमने इतना मेहनत किया है तो मैं सोच रहा हूँ फ़ायदा उठा लूँ। शानवी जाने को हुई, लेकिन अब अगस्त्य झटके से उसे अपने पास खींचकर शानवी कुछ समझती उसके पहले ही उसके होठों को बंद कर दिया।
दो मिनट बाद शानवी को याद आया ये सब अगस्त्य की चाल थी तो दूर होने को हुई, लेकिन अब उसने उसे हिलने भी नहीं दिया तो खुद को ढीला छोड़ दिया। कुछ देर बाद अगस्त्य ने उसे छोड़ दिया। शानवी सांस लेते हुए बोली, ये क्या था? अभी तो मेरा हार्ट फेल हो जाता। अगस्त्य से एक छोटा सा केक उसे खिलाते हुए बोला, हैप्पी रोज डे, और हार्ट फेल होने के लिए तो मैं डॉक्टर नहीं बना हूँ। फिर उसे गले लगाते हुए बोला, लव यू, वो भी बहुत सारा, एंड थैंक यू ये सब करने के लिए। वैसे मुझे पता नहीं था मेरी बीवी इतनी रोमांटिक है। तो क्या ख्याल है, अभी हमारी फर्स्ट नाइट भी बाकी है, बोलकर उसका सर चूम लिया। शानवी ने कुछ नहीं बोला, लेकिन अब घबराहट से उसके चेहरे पर पसीना आ चुका था। उसने तो इसके बारे में सोचा ही नहीं, लेकिन आगे तो बढ़ना ही पड़ेगा ना, वो खुद से बोली। अब बस शानवी, ये सब नॉर्मल है, हर किसी के साथ ऐसा होता है, तू कोई स्पेशल नहीं है जो तुझे ऐसा फील हो रहा है। फिर खुद को नॉर्मल करने लगी, लेकिन घबराहट और भी ज़्यादा बढ़ रही थी। धड़कनें इतनी स्पीड में चल रही थी कि उसे बाहर तक सुनाई दे रहा था। अगस्त्य उसे दूर करते हुए बोला, क्या हुआ? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं या तुम मुझे और इंतज़ार करवाना चाहती हो? शानवी बोली, I am ready. अगस्त्य बोला, मेरी आंखों में देख कर बोलो कि तुम रेडी हो, तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम आगे बढ़ सकते हैं। शानवी ने उसकी तरफ देखा, लेकिन आज पहली बार था कि उसके हाथ पैर अचानक से ठंडे पड़ गए थे। तो उसके सीने में चेहरा लगाते हुए बोली, प्लीज़ मैं तैयार हूँ। अगस्त्य बोला, भरोसा करती हो? शानवी बोली, ये सवाल है? अगस्त्य बोला, हम्म, समझ सकती हो। शानवी बोली, हम्म, तो जवाब तुम जानते हो और उससे ज़्यादा देकर मैं ना तो तुम्हारे और ना खुद पर सवाल उठाऊंगी। अगस्त्य बोला, तो फिर ये घबराहट क्यों हो रही है और हाथ क्यों ठंडे हो गए हैं? हम आज से पहले भी तो इतना या फिर इससे ज़्यादा करीब आ चुके हैं। शानवी बोली, हम्म, पता नहीं, बोलकर अब उसे और भी कसकर पकड़ लिया। पूरा रूम गुलाब से महक रहा था, लेकिन दिल दिमाग में एक अजीब सी घबराहट हो रही थी। ये सब क्यों हो रहा था उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। अगस्त्य से ऐसा तो नहीं था कि वो पहली बार मिली थी, वो जितना उसे चाहता था उतना तो वो भी उससे प्यार करती है, तो फिर ये घबराहट क्यों? उससे नज़रें भी क्यों नहीं मिला पा रही थी? दो मिनट बाद अगस्त्य बोला, भूख नहीं है? शानवी उसकी तरफ देखते हुए बोली, तुम? अगस्त्य शरारत से उसे देखते हुए बोला, हम्म, मैं क्या? शानवी बोली, कुछ कुछ नहीं, वो मैं। अगस्त्य बोला, चेंज करना है या फिर मैं कोई? शानवी बात बदलते हुए बोली, भूख लगी है, मैंने सुबह से कुछ भी नहीं खाया है। अगस्त्य बोला, तुम चेंज करो, मैं लाता हूँ।
शानवी अब जल्दी से बाथरूम में चली गई। अगस्त्य ने अब रूम को जल्दी से अपने हिसाब से डिज़ाइन कर दिया। केक को वहाँ से हटाकर नीचे से खाना लाकर टेबल पर लगा दिया। रूम में जगह जगह कैंडल जलाकर लाइट ऑफ कर दिया। अब उसका रूम उसके हिसाब से तैयार हो चुका था। कुछ देर बाद शानवी बाहर आई तो उसका रूम उसे ही समझ नहीं आया, ये सब इतनी जल्दी? अगस्त्य से बोला, तो अब क्या ख्याल है मिसेज रावत? बोलकर अपना हाथ आगे किया तो शानवी ने उसके हाथ पर अपना हाथ रख दिया। शानवी बोली, ये सब? अगस्त्य से बोला, कुछ आपने किया तो कुछ मैंने कर दिया, पसंद नहीं आया हमारा कैंडल लाइट डिनर? यार इतने टाइम में इतना ही हुआ। शानवी बोली, परफेक्ट है। अगस्त्य से बोला, सच में? शानवी बोली, हम्म। अब दोनों ने खाना खाया, लेकिन अब शानवी कुछ नहीं बोल रही थी। अगस्त्य ने उसे सोच में गुम देखा तो एक बाइट उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोला, क्या हुआ यार, खाना पसंद नहीं आया क्या? शानवी बोली, तुम नाराज़ तो नहीं हो ना मतलब? अगस्त्य बोला, हम्म, तुम्हें क्या लग रहा है? शानवी बोली, वो मैं। अगस्त्य उसे परेशान करने के लिए बोला, हम्म, क्या मैं? शानवी बोली, तुम जानते हो मैं मतलब वो यार तुम समझ जाओ ना कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। अगस्त्य बोला, नहीं मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, तुम एक काम करो अच्छे से सोच लो, तब तक मैं आ रहा हूँ, उसके बाद आराम से बता देना। बोल प्लेट लेकर बाहर चला गया। कुछ देर बाद शानवी ने रूम देखा, फिर खुद से बोली, क्या ज़रूरत थी शानवी ये सब करने की, और रोमांटिक बनो यार, मुझे इतनी घबराहट क्यों हो रही है उसकी बातों से। अगस्त्य अंदर आकर दरवाज़ा बंद करके उसे पीछे से पकड़ लिया। शानवी सांस रोके खड़ी थी। अगस्त्य उसके कान के पास चूमते हुए बोला, हो गया तो बता दो क्या कहना था जिसकी वजह से तुम्हें लग रहा था कि मैं अभी भी नाराज़ हूँ, और जो कुछ भी, वैसे मुझे सच में नाराज़ होना चाहिए क्या? शानवी ने पलट कर उसके सीने पर हाथ रखा तो उसकी धड़कनें भी फुल स्पीड में चल रही थी। दोनों की साँसें भी एक दूसरे से होकर गुजर रही थी। शानवी बोली, वो वो मुझे नींद आ रही है। अगस्त्य बोला, हम्म ठीक है, सो जाओ, भैया भाभी आ चुके हैं, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। शानवी आकर बेड पर लेट गई, लेकिन आज सब कुछ अजीब सा था। अगस्त्य उसके बगल में लेटते हुए ऊपर छत को देखे जा रहा था। नींद दोनों के आंखों में नहीं थी, दिल में सेम हलचल थी, लेकिन फिर भी दोनों अनजान बने हुए थे। दस मिनट बाद शानवी उसे देखते हुए बोली, वो मैं। अगस्त्य उसका हाथ पकड़कर अपने सीने पर रखते हुए बोला, सुनो, महसूस करो, मेरी धड़कनें भी सिर्फ तुम्हें पहचानती हैं, तुम्हारे आसपास होने से कितना शोर करती हैं। शानवी अब आगे बढ़कर उसके सीने से लग गई। अगस्त्य बोला, हम्म तो आपको कहने में प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, तो भी मैं समझ गया, जो बात कहने में तुम्हें इतनी प्रॉब्लम हो वो बात मुझे सुनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। शानवी बोली, तुम मतलब हम अपने रिश्ते को।
अगस्त्य उस पर अपनी पकड़ कसते हुए आंखें बंद करो, सुबह बात करेंगे लेकिन किसी और चीज़ के बारे में। शानवी बोली, लेकिन? अगस्त्य बोला, बस इतना कि खुद से ज़्यादा चाहता हूँ तुम्हें, ज़िंदगी हो तुम मेरी। और रही बात हमारे रिश्ते की, तो जब वक्त आएगा वो खुद आगे बढ़ जाएगा। शादी हो चुकी है, बीबी हो तुम मेरी। शानवी उसके कंधे पर सर रखते हुए बोली, थैंक यू, थैंक यू मुझे इतना समझने के लिए। मैं कोशिश करूँगी कि हमारा रिश्ता सबसे मजबूत हो। अगस्त्य बोला, लव यू, और आंखें बंद कर लिया। इधर प्रयागराज में निहारिका समर को घूरते हुए बोली, तुम्हें नहीं लग रहा कि तुम्हारे माँ बाप कुछ ज़्यादा ही हवा में उड़ रहे हैं? या तुम इस रिश्ते को एक्सेप्ट करो या फिर जेल जाने के लिए तैयार रहो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। समर उसके सामने आते हुए बोला, हम्म, एक काम करो, तुम मुझे जेल में डाल दो, क्योंकि ये रिश्ता मुझे मंजूर नहीं है, मतलब नहीं है। इसके लिए तुम्हें जो करना है आराम से करो। निहारिका बोली, शिवरात्रि आने वाली है और मेरा तुम्हारे लिए पहला व्रत है, तो सोच लो गिफ्ट में क्या देना है, बाकी आज़ादी के ख्वाब भूल जाओ। बोलकर बाहर चली गई। समर बोला, एक हफ्ते से मजाक समझ आ रहा हूँ मैं तुम्हें, और बीबी बनना है ना तो ठीक है, तैयार रहो बीबी बनने के लिए। ऐसा बीबी बनाऊंगा कि फिर कभी किसी की बीबी बनने के बारे में सोचना भूल जाओगी। बोलकर उसके पीछे बाहर निकल गया। एक हफ्ते बाद शानवी ने अपनी ड्यूटी ज्वाइन कर लिया था, क्योंकि अगस्त्य भी हॉस्पिटल में किसी इमरजेंसी की वजह से बिजी हो गया था। अधिराज और बाकी सबके मनाने पर अरुणिमा और विक्रम के साथ समर और निहारिका भी यहीं पर आ गए थे, लेकिन निहारिका को कोई एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं था, ख़ास तौर पर समर और अरुणिमा। रात को दस बजे सब लोग डिनर कर रहे थे, बस शानवी अभी तक किसी इमरजेंसी की वजह से घर नहीं आई थी। अगस्त्य दरवाजे के तरफ बार बार देखे जा रहा था। अधिराज उसे देखते हुए बोले, अनामिका किसी को प्रॉब्लम है तो वो जा सकता है, यहाँ किसी को डिस्टर्ब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे भी इस घर में हम और बाकी सब लोग हैं ही कौन। अगस्त्य समझ गया कि ये सब उसके लिए है, तो अनामिका को और फिर बाकी सबको देखा जो उसे ही देख रहे थे, तो उठते हुए बोला, सॉरी एवरीवन, आप सब लोग अपना कंटिन्यू कर सकते हैं, और बिना रुके बाहर निकल गया। दरवाजे पर आया तो सामने से शानवी से टकरा गया। वो गिरती उससे पहले ही उसे पकड़ते हुए बोला, आराम से, ऐसे कौन चलता है, अभी गिर गई होती तो। शानवी उसका सर पकड़े उसे देखे जा रही थी। अगस्त्य बोला, क्या अब ऐसे क्या देख रही हो, कब से इंतज़ार कर रहा हूँ और आपको अभी टाइम मिला है घर आने के लिए। पता है आज क्या है, लेकिन तुम्हें तो जब से ड्यूटी ज्वाइन किया है वापस से बस बिजी हो चुकी हो। मैं तो जैसे।
शानवी आराम से खड़ी होते हुए बोली, यार दरवाजे पर शिकायत कौन करता है, कम से कम अंदर तो जाने देते। अगस्त्य सब उसे गोद में उठाकर बाहर आया और गाड़ी का गेट खोलकर अंदर बैठाते हुए बोला, हम बाहर जा रहे हैं और आकर ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। शानवी खुद को देखते हुए बोली, ऐसे चेंज तो करने देते, मैं ऐसे बाहर नहीं जाऊंगी, ऐसे लगेगा जैसे। अगस्त्य से गाड़ी स्टार्ट करते हुए बोला, कुछ भी नहीं लगेगा और मेरा मूड आज काफ़ी अच्छा है तो हम अंदर नहीं जाएंगे और गाड़ी रोड की तरफ घुमा दिया। शानवी बोली, लेकिन मैं ऐसे जाऊंगी। अगस्त्य उसे एक नज़र देखकर सामने देखते हुए बोला, हम्म, क्या खराबी है इसमें, मुझे तो मेरी बीबी हमेशा हॉट लगती है, चाहे वो जो भी पहने। शानवी उसे घूरते हुए बोली, अगस्त्य। अगस्त्य बोला, हम्म, आगे नहीं सुनने वाला मैं, इसलिए चुपचाप आराम से बैठी रहो। शानवी बोली, लेकिन हम जा कहाँ रहे शानवी बोली, लेकिन हम जा कहाँ रहे हैं ये तो बता दो। अगस्त्य बोला, कुछ देर में पता चल जाएगा। आधे घंटे बाद अगस्त्य ने घर के सामने गाड़ी रोकी और उसे उतरने को बोल अपना हाथ आगे कर दिया। शानवी बाहर आई और अगल बगल देखने लगी। शहर से दूर शांत इलाका जिसमें छोटे छोटे फार्म हाउस बने हुए थे, लेकिन रात को ज़्यादा कुछ दिख नहीं रहा था। अगस्त्य बोला, चलो उस दिन तुम्हारा सरप्राइज़ था, आज मेरा। बोल उसकी आंखों पर पट्टी बांध कर उसे वापस से उठाकर आगे बढ़ गया। दस मिनट बाद उसे नीचे उतारते हुए पीछे से कंधे पर सर टिकाते हुए बोला, आज नहीं बचने वाली हो तुम, याद रखना। शानवी के दिल की अचानक से फुल स्पीड में भागने लगा। अगस्त्य ने पट्टी खोल दिया। शानवी ने सामने देखा तो खूबसूरत सा डेकोरेट किया गया था। एक टेबल, दो चेयर और कलरफुल लाइट से पूरा हॉल जगमगा रहा था। अगस्त्य उसके हाथ में एक पैकेट देकर सामने दिखाते हुए बोला, जाओ चेंज करके जल्दी से आ जाओ, तब तक मैं वेट कर रहा हूँ। शानवी अब बिना कुछ बोले चेंज करने चली गई। दस मिनट बाद वो बाहर आई। रेड शिफान साड़ी और बालों को खुला करके एक साइड छोड़ दिया था। अगस्त्य ने देखा तो आज बस देखता ही रह गया, पलके तक झपकाना भूल गया। शानवी उसके पास आते हुए बोली, अच्छी नहीं लग रही हूँ ना? मुझे पता था वो मुझे साड़ी पहनने नहीं आती, तो इसलिए जैसे आई वैसे ही पहन लिया। अगस्त्य पीछे से उसके कमर में हाथ डालकर खुद के करीब करते हुए बोला, इससे खूबसूरत कुछ हो ही नहीं सकता। मुझे नहीं पता था कि मेरी बीबी इतनी खूबसूरत है, वरना मैं तो पहले ही भगा लाता। तभी कुछ गिरने की आवाज़ आई। शानवी ने पीछे देखा तो चीख पड़ी। बहन के प्यार में और अपने अभिमान के गुरूर में अधिराज क्या कुछ ऐसा कदम उठाएंगे जो बहू और बेटे को अलग कर देगा? क्या अगस्त्य की ज़िंदगी में कोई ऐसा तूफान आने वाला है जो अगस्त्य की खुशियों को ग्रहण लगा देगा? क्या शानवी इस बार अपना रिश्ता संभाल पाएगी या फिर अधिराज अरुणिमा का बदला लेने में कामयाब हो जाएंगे? जानने के लिए देखते रहिए कहानी का अगला भाग। कहानी काफ़ी लंबी है, यह एक सीरीज है जो कई भागों में बनाई गई है, लेकिन मैंने जब इस सीरीज को पढ़ा था तो मुझे रोमांच और सस्पेंस कहीं भी कम नहीं लगा था।
इनफैक्ट मैंने ऐसी कहानी पहली बार पढ़ी थी, यह मेरी फेवरेट कहानी है, इसलिए मैंने आप लोगों के समक्ष इसे रिप्रेजेंट किया है। मैं चाहती हूँ कि कहानी के आने वाले पार्ट को भी आप लोग एंजॉय कीजिए। आने वाला पार्ट बहुत ही ज़्यादा इमोशनल और बहुत रोमांचकारी होगा। जानने के लिए देखते रहिए कहानी का अगला भाग। अगर आपको कहानी अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं कहानी के अगले भाग में।